माननीय अध्यक्ष महोदया, सबसे पहले तो मैं आपको संयुक्त राष्ट्र के आम सभा के तिहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष के रूप में चुने जाने पर अपनी ओर से तथा अपने देश की ओर से बहुत बहुत बधाई देती हूँ। एक महिला होने के नाते मुझे आपके चुनाव पर व्यक्तिगत तौर पर भी गर्व महसूस होता है और आपका चुनाव मुझे ये भी याद दिलाता है कि संयुक्त राष्ट्र की पहली महिला अध्यक्ष भारत से ही चुनी गई थी। सन उन्नीस सौ तिरपन में श्रीमती विजय लक्ष्मी पंडित संयुक्त राष्ट्र के आठवें सत्र की पहली महिला अध्यक्ष बनी थी। अध्यक्ष जी, इसके बाद मैं बहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष श्री लाइजक के प्रति भी आभार व्यक्त करना चाहूंगी, जिन्होंने बहत्तरवें सत्र का संचालन बहुत सुचारू रूप से किया था। अध्यक्ष जी, आज सुबह बहुत अशुभ समाचार मिला है। इंडोनेशिया में भूकंप और सुनामी दोनों त्रासदी एक साथ आई हैं। मैं आज इस मंच से अपने देश भारत की ओर से इंडोनेशिया की सरकार और वहां के लोगों के प्रति गहरी संवेदना व्यक्त करती हूं और इसके साथ ही इस त्रासदी का मुकाबला करने के लिए भारत की ओर से पूर्ण सहयोग का आश्वासन भी देती हूं। अध्यक्ष जी, संयुक्त राष्ट्र विश्व का सबसे बड़ा बहुपक्षीय मंच है, जहां दुनिया के सुख दुख साझे किए जाते हैं, जहां अविकसित तथा कम विकसित देशों की सहायता के लिए योजनाएं बनाई जाती हैं, जहां विश्व को बेहतर बनाने के लिए लक्ष्य निर्धारित किए जाते हैं। वर्ष 2015 में हमने वर्ष 2030 का एजेंडा निर्धारित करते हुए टिकाऊ विकास के लक्ष्यों यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की रचना की थी। उसी समय से यह कहा जा रहा है कि यदि भारत इन लक्ष्यों को प्राप्त कर लेगा तभी हम सफल हो पाएंगे, वरना हम फेल हो जाएंगे। आज इस मंच से मैं आप सबको विश्वास दिलाना चाहती हूं कि भारत आपको कभी फेल नहीं होने देगा। वर्ष 2030 के एजेंडा तथा टिकाऊ विकास के सत्रह लक्ष्यों को हासिल करने के लिए भारत पूरी तरह प्रतिबद्ध है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने जिस गति और जिस पैमाने पर इन लक्ष्यों को प्राप्त करने का कार्य शुरू किया है, हम समयावधि से पहले ही इन लक्ष्यों को प्राप्त कर लेंगे।
इस संबंध में भारत में जो कार्य किए जा रहे हैं, उनकी एक झलक के रूप में मैं कुछ योजनाओं का उल्लेख करना चाहूँगी। अध्यक्ष जी, विश्व की सबसे बड़े आर्थिक समावेश की योजना, फाइनेंशियल इंक्लूजन की योजना चलाई जा रही है, जिसका नाम है जनधन योजना। इसके अंतर्गत 32 करोड़ इकसठ लाख ऐसे लोगों के बैंक खाते खोले गए हैं जिन्होंने पहले कभी बैंक का दरवाजा भी नहीं देखा था। और अब डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर स्कीम के तहत सरकार द्वारा उन्हें दी जाने वाली राशि सीधे उन खातों में डाल दी जाती है, जिसके कारण गरीब को पूरा पैसा मिलने लगा है और बीच का भ्रष्टाचार समाप्त हो गया है। इसी तरह भारत में विश्व की सबसे बड़ी स्वास्थ्य बीमा योजना चलाई गई है, जिसका नाम है आयुष्मान भारत योजना। इसी सप्ताह तेईस तारीख को प्रधानमंत्री मोदी जी ने इस योजना का औपचारिक रूप से उद्घाटन किया है। इस योजना के अंतर्गत 50 करोड़ लोगों को प्रतिवर्ष पाँच लाख रुपए तक की राशि उनकी बीमारी के इलाज के लिए दी जाएगी। स्वास्थ्य सुविधाएँ प्रदान करने के क्षेत्र में ये योजना क्रांतिकारी साबित होगी। अध्यक्ष जी, हमारे यहाँ एक प्रार्थना की जाती है जिसमें हम कहते हैं सर्वे संतु निरामया, यानी सब निरोगी हों। ये योजना उस कामना की पूर्ति करेगी। इसी तरह बेघरों को घर देने के लिए विश्व की सबसे बड़ी आवास योजना हमने चलाई है, प्रधानमंत्री आवास योजना। इस योजना के अंतर्गत वर्ष 2022 तक दो करोड़ पिचानवे लाख आवास शहरी और ग्रामीण इलाकों में बनाए जाएँगे, ताकि 2022 तक हर गरीब के पास अपना घर हो, कोई भी बेघर न रहे। और अभी तक तिरपन लाख पचास हजार मकान बनाए जा चुके हैं। इसी तरह बेरोजगार लोगों को स्वरोजगारी तथा उद्यमी बनाने के लिए कौशल विकास योजना के माध्यम से उन्हें प्रशिक्षण देकर और मुद्रा योजना के माध्यम से काम शुरू करने के लिए ऋण देकर दो प्रभावी योजनाएँ चलाई जा रही हैं। यहाँ मैं विशेष रूप से ये उल्लेख करना चाहूंगी कि मुद्रा योजना के अंतर्गत चौदह करोड़ नौ लाख लोगों को ऋण दिया गया है, जिसका छिहत्तर परसेंट, सेवेंटी सिक्स परसेंट महिलाओं को दिया गया है। अध्यक्ष जी, प्रधानमंत्री मोदी जी की ये सोच है कि यदि गरीबी का उन्मूलन करना है तो सबसे पहले महिलाओं का सशक्तिकरण करना होगा। मैंने जितनी योजनाओं का उल्लेख किया है उसमें महिलाओं को प्राथमिकता दी गई है और कुछ अन्य योजनाएँ केवल महिलाओं को ही लाभ देने के लिए चलाई जा रही हैं, जैसे उज्ज्वला योजना, मातृत्व अवकाश योजना। पिछली बार मैंने इसी मंच से उज्ज्वला योजना के विषय में उल्लेख किया था। मुझे बताते हुए प्रसन्नता है कि उज्ज्वला योजना के अंतर्गत पाँच करोड़ गरीब महिलाओं को मुफ्त गैस कनेक्शन दिया जा चुका है।
मातृत्व अवकाश योजना यानी मैटरनिटी बेनिफिट स्कीम, इसके अंतर्गत भारत में कामकाजी महिलाओं को अपने नवजात शिशु की देखभाल के लिए 26 हफ्तों की छुट्टी वेतन सहित दी जाती है। अध्यक्ष जी, एक महिला होने के नाते आप इस योजना से महिलाओं को मिलने वाले लाभ को आसानी से समझ सकती हैं। हम सबको जानकारी है कि कुछ विकसित देशों में वेतन सहित छह हफ्तों की छुट्टी प्राप्त करने के लिए महिलाएँ संघर्ष कर रही हैं, लेकिन भारत ने वेतन सहित 26 हफ्तों का मातृत्व अवकाश देने का निर्णय लागू कर दिया है। अध्यक्ष महोदया, सन 2022 में आज़ाद भारत 75 वर्ष का हो जाएगा और आज़ादी की 75वीं वर्षगांठ मनाने के लिए प्रधानमंत्री मोदी जी ने नए भारत के निर्माण का संकल्प लिया है। वो भारत कैसा होगा? वो भारत होगा स्वच्छ भारत, स्वस्थ भारत, समर्थ भारत, समृद्ध भारत, सुरक्षित भारत, विकसित भारत और ऊर्जावान भारत, शक्तिमान भारत। हम बहुत तेज गति से इस लक्ष्य की ओर आगे बढ़ रहे हैं और वर्ष 2022 तक ये संकल्प सिद्धि में बदल जाए, इसका पुरजोर प्रयास कर रहे हैं। अध्यक्ष जी, विश्व आज जिन चुनौतियों से जूझ रहा है, उसमें जलवायु परिवर्तन और आतंकवाद सबसे बड़ी चुनौतियाँ हैं। जलवायु परिवर्तन की चुनौती के सबसे बुरे परिणाम अविकसित और कम विकसित देश भोग रहे हैं, जिनमें अपने बचाव की ना सामर्थ्य है और ना क्षमता है। इसलिए जिन विकसित देशों ने प्रकृति का विनाश करके अपना विकास किया है, वो आज अपनी ज़िम्मेदारी से मुँह नहीं मोड़ सकते। यदि हम विश्व को जलवायु परिवर्तन के दुष्परिणामों से बचाना चाहते हैं तो बड़े देशों को छोटे देशों की सहायता के लिए आगे आना ही होगा। पेरिस समझौते में common but differentiated responsibility with respective capabilities के सिद्धांत को दोहराते हुए इस सत्य को स्वीकार किया गया है। इसीलिए विकसित देशों को छोटे देशों के लिए राशि भी देनी चाहिए और तकनीक भी। जलवायु परिवर्तन की चुनौती का मुकाबला करने के लिए पेरिस समझौते के समय प्रधानमंत्री मोदी जी ने फ्रांस के साथ मिलकर अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की स्थापना की थी। अब इस गठबंधन में अड़सठ देशों ने सदस्य बनने के लिए हस्ताक्षर कर दिए हैं। इसी वर्ष 11 मार्च को हमने फ्रांस के राष्ट्रपति मैक्रों की सह अध्यक्षता में इस गठबंधन का स्थापना सम्मेलन आयोजित किया था, जिसमें 120 देशों के प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। आज मुझे आपको बताते हुए प्रसन्नता है कि संयुक्त राष्ट्र ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को पर्यावरण के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए champions of the earth award से सम्मानित किया है।
प्रधानमंत्री मोदी तो वन सन वन ग्रिड की भी संकल्पना कर रहे हैं। उनका मानना है कि यदि हम सबका सूर्य एक है तो ग्रिड भी एक ही क्यों ना हो जाए। यदि ये संकल्पना पूरी हो गई तो सौर ऊर्जा के क्षेत्र में क्रांति आ जाएगी, जो जलवायु परिवर्तन की चुनौतियों से निपटने का एक प्रभावी माध्यम बनेगी। अध्यक्ष जी, मैंने दूसरी प्रमुख चुनौती कही थी, आतंकवाद। बीसवीं शताब्दी की समाप्ति के बाद ये उम्मीद की जा रही थी कि 21वीं सदी में शांति और समृद्धि का युग प्रारंभ होगा, किंतु नौ ग्यारह की न्यूयॉर्क की घटना और छब्बीस ग्यारह की मुंबई की घटना ने इन उम्मीदों पर पानी फेर दिया। आज आतंकवाद का राक्षस कहीं धीमी गति से तो कहीं तेज गति से विश्व के हर देश तक जा पहुँचा है। भारत तो कई दशकों से इसका दंश भोग रहा है और हमारा दुर्भाग्य है कि हमारे यहाँ आतंकवाद की चुनौती कहीं दूर देश से नहीं, बल्कि सीमा पार अपने पड़ोसी देश से ही आई है। और वो देश केवल आतंकवाद फैलाने में ही माहिर नहीं है, बल्कि अपने किए हुए को नकारने में भी उसने महारत हासिल कर ली है। इसकी सबसे बड़ी मिसाल है ओसामा बिन लादेन का पाकिस्तान में पाया जाना। अमेरिका के इतिहास में 11 सितंबर 2001 की घटना सबसे बड़ी आतंकवादी घटना के रूप में देखी जाती है। इसीलिए उस घटना के मास्टरमाइंड ओसामा बिन लादेन को अमेरिका अपना सबसे बड़ा दुश्मन मानता था और पूरी दुनिया में उसे खोज रहा था, लेकिन उसे नहीं मालूम था कि खुद को अमेरिका का बहुत बड़ा दोस्त बताने वाले देश पाकिस्तान ने ही अपने यहाँ पनाह देकर उसे छिपा के रखा हुआ था। ये तो अमेरिका के खुफिया तंत्र की सफलता है अध्यक्ष जी कि उन्होंने ओसामा को वहाँ खोज निकाला, और ये अमेरिका की सैन्य शक्ति की उपलब्धि है कि उन्होंने उन्हें वहीं मार गिराया। लेकिन पाकिस्तान की हिमाकत देखिए, सारा सच सामने आ जाने के बाद भी न चेहरे पे झेप न माथे पे शिकन, जैसे कोई गुनाह उन्होंने किया ही ना हो। और यह सिलसिला अभी भी जारी है, लगातार जारी है। नौ ग्यारह का मास्टरमाइंड तो मारा गया, किंतु छब्बीस ग्यारह का मास्टरमाइंड हाफिज सईद आज भी खुला घूम रहा है, रैलियाँ करता है, चुनाव लड़वाता है, सरेआम भारत को धमकियाँ देता है। लेकिन एक बात संतोष की है कि दुनिया के देशों ने अब पाकिस्तान का सही चेहरा पहचान लिया है और इसीलिए एफएटीएफ ने टेरर फंडिंग के लिए, आतंकवादियों को आर्थिक सहायता देने के लिए पाकिस्तान को निगरानी सूची में रख दिया है।
अध्यक्ष जी, हम पर एक आरोप लगाया जाता है कि हम पाकिस्तान के साथ बातचीत करने के लिए तैयार नहीं होते। ये पूरी तरह असत्य है। हमारा तो मानना है कि दुनिया के जटिल से जटिल मुद्दे केवल बातचीत से ही सुलझाए जा सकते हैं और सुलझाए जाने चाहिए। इसीलिए पाकिस्तान के साथ अनेक बार वार्ता शुरू की गई है। वार्ताओं के अनेक दौर भी चले हैं, लेकिन हर बार उनकी हरकतों के कारण ही वार्ता रुकी है। भारत में अनेक राजनीतिक दलों की सरकार केंद्र में बनी है। हर सरकार ने ये कोशिश की कि बातचीत के द्वारा हमारे विवाद सुलझ जाएँ। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने तो अपने शपथ ग्रहण समारोह के पहले ही सार्क के सभी नेताओं को आमंत्रित करके सरकार बनने से पहले ही ये शुरुआत कर दी थी। 9 दिसंबर 2016 को स्वयं मैंने इस्लामाबाद जाकर कॉम्प्रिहेंसिव बायलैटरल डायलॉग की शुरुआत कर दी थी, किंतु मात्र तीन हफ़्ते बाद 2 जनवरी की रात को पठानकोट एयरबेस पर हमला कर दिया गया। आप ही बताएँ अध्यक्ष जी, उस माहौल में बातचीत आगे कैसे बढ़ सकती थी? अभी भी पाकिस्तान में नई सरकार आने के बाद वहाँ के प्रधानमंत्री इमरान खान ने प्रधानमंत्री मोदी को पत्र लिखकर यह इच्छा जताई कि न्यूयॉर्क में दोनों देशों के विदेश मंत्रियों की अगर मुलाकात हो जाए तो अच्छा होगा। हमने उनका प्रस्ताव मंजूर किया, लेकिन चंद घंटों बाद ही, चंद घंटों बाद ये खबर आई कि जम्मू और कश्मीर पुलिस के तीन जवानों का पहले अपहरण किया और बाद में उन्हें मारकर फेंक दिया। क्या ये हरकतें बातचीत की नीयत को दर्शाती हैं? और क्या ऐसे वातावरण में मुलाकात हो सकती है? और क्या मुलाकात होनी चाहिए? आए दिन पाकिस्तान हम पर मानवाधिकार के उल्लंघन का आरोप लगाता है। अध्यक्ष जी, मानवाधिकारों का सबसे बड़ा उल्लंघन तो आतंकवादी करते हैं, जो निर्दोष लोगों को मारते हैं, बेगुनाह लोगों को मौत के घाट उतारते हैं। लेकिन पाकिस्तान किनकी पैरवी करता है? वो पैरवी करता है मारने वालों की, और जो मारे जाते हैं उन पर चुप्पी साध लेता है। भारत के खिलाफ दुष्प्रचार करना, गलत तस्वीरें दिखाकर मानवाधिकार के उल्लंघन का निराधार आरोप लगाना पाकिस्तान की आदत बन गई है। ये घटना अध्यक्ष जी इसी सभागार में घटी थी और पुरानी नहीं, पिछले वर्ष घटी थी, जब पाकिस्तान की प्रतिनिधि ने राइट टू रिप्लाई का उपयोग करते हुए अपने उत्तर में एक दूसरे देश की तस्वीर दिखाकर भारत पर मानवाधिकार उल्लंघन की तोहमत लगाई थी। अध्यक्ष महोदया, पिछले पाँच वर्षों से लगातार इस मंच से भारत कहता आ रहा है कि केवल एक सूची या दूसरी सूची में आतंकवादियों का नाम रख देने से मसला हल नहीं हो जाएगा। जब तक हम आतंकवादियों को किसी अंतर्राष्ट्रीय कानून की गिरफ्त में नहीं लाएँगे, तब तक ये सिलसिला चलता रहेगा। भारत ने उन्नीस सौ छियानवे में सीसीआईटी का प्रस्ताव संयुक्त राष्ट्र में पेश किया था। आज तक वो प्रस्ताव अटका हुआ है।
और अटकने का केवल एक कारण है कि हम आतंकवादी की परिभाषा पर सर्वसम्मति नहीं बना पा रहे। ये विडंबना है कि हम आतंकवाद से लड़ना भी चाहते हैं, लेकिन आतंकवादी कौन है इसे परिभाषित भी नहीं कर पाते। उस बुराई से हम कैसे लड़ेंगे अध्यक्ष जी, जिसकी परिभाषा हम तय नहीं कर पाएँगे। इसीलिए विश्व के इनामी आतंकवादी पाकिस्तान में स्वतंत्रता सेनानी कहे जाते हैं, फ्रीडम फाइटर कहे जाते हैं, और उन आतंकवादियों की क्रूरता वीरता कही जाती है। पाकिस्तान की सरकार उनके सम्मान में डाक टिकटें निकालकर उन्हें महिमा मंडित करती है। अध्यक्ष जी, ऐसे कृत्यों को संयुक्त राष्ट्र के सदस्य देश कब तक चुप बैठकर देखते रहेंगे? ऐसी करतूतों की कब तक हम अनदेखी करते रहेंगे? यदि इन हरकतों को कानून बनाकर अभी नहीं रोका गया तो वो दिन दूर नहीं जिस दिन आतंकवाद का ये दानव पूरी दुनिया को निगल जाएगा और इस दावानल में पूरा विश्व जल जाएगा। इसलिए आज मैं आपसे पुनः अपील करती हूँ, इस मंच से आप सबको अपील करती हूँ कि आतंकवाद की परिभाषा पर सर्वसम्मति बनाकर जल्दी से जल्दी हम सीसीआईटी को पारित करें। अध्यक्ष जी, अब मैं संयुक्त राष्ट्र की उपयोगिता के विषय में कुछ कहना चाहूँगी। मैंने प्रारंभ में कहा था कि संयुक्त राष्ट्र दुनिया के देशों का सबसे बड़ा मंच है, लेकिन अब मैं एक और वाक्य इसके आगे जोड़ना चाहती हूँ कि धीरे धीरे इस मंच का महत्व, इसका प्रभाव, इसकी गरिमा और इसकी उपयोगिता कम होती जा रही है। हमें इस बात की चिंता करनी चाहिए कि इस क्षण के चलते कहीं हमारा हश्र भी लीग ऑफ नेशंस जैसा ना हो जाए। लीग का पतन इसीलिए हुआ था क्योंकि वो सुधार के लिए तैयार नहीं हुआ। हम कम से कम वो गलती न करें। संयुक्त राष्ट्र में सुधारों की आवश्यकता है और उससे भी पहले सुरक्षा परिषद के सुधार में आवश्यकता है। और ये सुधार दिखावे के लिए नहीं, बल्कि ऐसे सुधार हों जो दिल और दिमाग में बदलाव लाएँ। आज सुरक्षा परिषद दूसरे विश्व युद्ध के पाँच विजेताओं तक ही सीमित है। क्या इसे आज के युग के अनुकूल माना जा सकता है? जब भारत समेत विश्व का अधिकांश हिस्सा उपनिवेशवाद की गिरफ्त में था, उस समय की बनाई गई सुरक्षा परिषद क्या आज के विश्व की चुनौतियों को समझ पा रही है? मुकाबला करना तो दूर, जो चुनौतियाँ हैं वो उसकी समझ से परे हैं। इसलिए मेरी अपील है कि सुरक्षा परिषद में सुधार की प्रक्रिया शीघ्र शुरू की जानी चाहिए। अध्यक्ष जी, इस सत्र में एक विषय जिस पर सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है और सभी नेता बोल रहे हैं, वो है मल्टीलैटरलिज्म, यानी बहुपक्षीय व्यवस्था। इस व्यवस्था के सामने जो चुनौतियाँ खड़ी हो रही हैं उससे बहुत देश चिंतित हैं। मैं भी इस विषय में अपनी ओर से भारत का मत रखना चाहूँगी। अध्यक्ष महोदया, भारत वसुधैव कुटुंबकम के सिद्धांत में विश्वास रखता है।
कुटुंब का अर्थ है परिवार, फैमिली, और वसुधा का अर्थ है पृथ्वी, ग्लोब। वसुधैव कुटुंबकम का अर्थ है we are a global family, the world is a family, विश्व एक परिवार है। इसलिए वसुधैव कुटुंबकम का मतलब है कि संयुक्त राष्ट्र को भी परिवार के तर्ज पर चलाया जाना चाहिए। परिवार किन सिद्धांतों पर चलता है? परिवार प्यार से चलता है, व्यापार से नहीं। परिवार मोह से चलता है, लोभ से नहीं। परिवार संवेदना से चलता है, ईर्ष्या से नहीं। परिवार सुलह से चलता है, कलह से नहीं। इसलिए हमें ये कहना है कि संयुक्त राष्ट्र को परिवार के सिद्धांत पर ही चलाना होगा। संयुक्त राष्ट्र मैं, मेरा और मुझको कहकर नहीं चलाया जा सकता। अध्यक्ष जी, ये मंच हम, हमारा और सबको के लिए बना था और उसी सिद्धांत पर चलाया जाएगा तो जीवित बच सकेगा। भारत नहीं चाहता कि इस मंच से कुछ देशों के ही हित साधने के निर्णय लिए जाएं या कुछ देशों का अहित करने की दृष्टि से निर्णय लिए जाएं। हमें सबका सहयोग लेकर सबके विकास के निर्णय लेने होंगे। अध्यक्ष जी, इस वर्ष हम महात्मा गांधी जी के जन्म की 150वीं वर्षगांठ मना रहे हैं। गांधी जी का प्रिय भजन था, वैष्णव जन तो तेने कहिए जो पीड़ पराई जाने रे, पर दुखे उपकार करे जोए मन अभिमान न माने रे। इसका अर्थ है कि जो व्यक्ति दूसरों की पीड़ा को अपनी पीड़ा समझकर महसूस करता है वही अच्छा इंसान है, और जो दूसरे का निवारण करता है दुख का, लेकिन मन में अभिमान की भावना नहीं लाता, वही अच्छा इंसान है। अध्यक्ष महोदया, इस मंच को हमें वैष्णव जन का मंच बनाना है, जो मंच अविकसित देशों की पीड़ा को समझे और विकसित देशों के माध्यम से उनकी पीड़ा को कम करने का कार्य करे। अभिमान की भावना से नहीं, पीड़ितों के कल्याण की भावना से करे। अहंकार की भावना से नहीं, उपकार की भावना से करे। तभी हम ऐसे विश्व की रचना कर पाएंगे जिसमें सद्भाव हो, सौहार्द हो, शांति हो, प्यार हो, और जो विश्व हिंसा से मुक्त हो, आतंकवाद से मुक्त हो और तनाव से भी मुक्त हो। ऐसे विश्व की कामना करते हुए मैं संस्कृत के एक श्लोक के साथ अपनी बात समाप्त करना चाहूंगी। सर्वेषां स्वस्तिर्भवतु, सर्वेषां शांतिः भवतु, सर्वेषां पूर्णं भवतु, सर्वेषां मंगलम भवतु। इसका अर्थ है सबका शुभ हो, सबको शांति मिले, सबको पूर्णता प्राप्त हो, सबका मंगल हो, सबका ही कल्याण हो। विश्व कल्याण की इसी कामना के साथ मैं अपनी बात को समाप्त करती हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।